CAT 60 percentile पर मिलने वाला वो MBA college जहां पर लगता है 36 लाख से भी ज्यादा का पैकेज, वो MBA college जहां पर गूगल और JP Morgan जैसी टॉप कंपनीज आती हैं प्लेसमेंट ऑफर्स लेके। तो कौन सा है ये कॉलेज और क्या है इसकी खास बात? हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. मेरा नाम है निशा और आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ एक ऐसे बी स्कूल के बारे में जहां पर स्टूडेंट्स को मिलती है top placements, solid academics and unique infrastructure. तो अगर आप एक MBA aspirant हैं तो ये वीडियो आपके लिए गेम चेंजिंग हो सकती है। लेकिन कॉलेज का नाम जानने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बन जाइए हमारे चैनल के VIP member. So students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं IBS Hyderabad के बारे में। जी हाँ, IBS Hyderabad जो कि एक ऐसा बी स्कूल है जहां पर स्टूडेंट्स को 98% तक की प्लेसमेंट्स मिलती है। सो स्टूडेंट्स, अगर आप प्राइवेट कॉलेज से MBA करने का सोच रहे हैं तो IBS Hyderabad आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो आइए जानते हैं इस कॉलेज के बारे में। सो स्टूडेंट्स, IBS Hyderabad 1995 में एस्टैब्लिश हुआ था और ये college ICFAI foundation for higher education का एक हिस्सा है। अगर इस कॉलेज की हम रैंकिंग और रेपुटेशन की बात करें तो इस कॉलेज को 2024 में NIRF ranking की तरफ से 39 पोजीशन मिली है। इसके साथ साथ ये कॉलेज AICTE से अप्रूव्ड है और NAAC के थ्रू इसको एक्रीडेशन भी मिली हुई है। सो स्टूडेंट्स, IBS Hyderabad में एडमिशन लेने के लिए आपको कुछ एंट्रेंस एग्जाम्स जैसे कि CAT, XAT, NMAT, GMAT और UGNET जैसे एग्जाम्स क्लियर करने होंगे। इन एग्जाम्स के बाद आपको माइक्रो प्रेजेंटेशन और पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। इसके साथ साथ आपके क्लास 10th, class 12th और ग्रेजुएशन की मार्कशीट को भी कंसीडर किया जाता है फाइनल सिलेक्शंस के लिए। IBS Hyderabad की MBA programme की एक बड़ी खासियत ये है कि यहाँ पर आपको केस बेस्ड लर्निंग प्रोवाइड की जाती है। इसके साथ साथ अगर हम MBA के स्पेशलाइजेशंस की बात करें तो यहाँ पर आपको 4 स्पेशलाइजेशन ऑफर किए जाएंगे, यानी कि finance, human resources, marketing and operations and IT। First year में आपको फाउंडेशनल कोर्सेज पढ़ने होते हैं और सेकेंड ईयर में आप अपने स्पेशलाइजेशन के इलेक्टिव्स चूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स को समर इंटर्नशिप्स एंड प्रोजेक्ट्स की अपॉर्चुनिटी भी दी जाती है ताकि उनको इंडस्ट्री एक्सपोजर मिल सके। स्टूडेंट्स, IBS Hyderabad की MBA programme की अगर फीस की बात करें तो इस प्रोग्राम की टोटल फीस अराउंड 17 लाख है। वहीं पर अगर आप एग्जीक्यूटिव MBA या फिर वीकेंड MBA करना चाहते हैं तो उसकी टोटल फीस 5.5 लाख है। वीकेंड MBA का ऑप्शन उन स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट ऑप्शन होता है जो अपने जॉब के साथ साथ MBA pursue करना चाहते हैं। अब अगर हम IBS Hyderabad की कट ऑफ की बात करें, सो स्टूडेंट्स, अगर आपका CAT स्कोर 60 परसेंटाइल के आसपास है, वहीं पे GMAT में आपने 500 प्लस स्कोर किया है और NMAT में आपके 150 से ज्यादा स्कोर्स हैं, तो IBS Hyderabad में एडमिशन लेना आपके लिए बिल्कुल पॉसिबल हो सकता है। स्टूडेंट्स, ये परसेंटाइल काफी रीजनेबल है और इनको स्कोर करना भी काफी इजी है। सो स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे हमारे सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक की, यानी कि IBS Hyderabad के प्लेसमेंट पैकेजेस के बारे में जानते हैं। सो स्टूडेंट्स, 2024 में 95% स्टूडेंट्स को प्लेसमेंट ऑफर्स मिले हैं, जिनमें से 750 से भी ज़्यादा कंपनीज ने स्टूडेंट्स को हायर किया है। अगर यहाँ की इंटरनेशनल हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो वो रहा है 36.76 LPA। वहीं पर अगर डोमेस्टिक हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो वो रहा है INR 26.19 LPA और इसके साथ साथ एवरेज पैकेज यहाँ का 9.7 LPA तक जाता है। एंड स्टूडेंट्स, अगर हम IBS के टॉप रिक्रूटर्स की बात करें तो यहाँ पर financial services, banking, IT sector and consulting sector के काफी सारे टॉप कंपनीज प्लेसमेंट ऑफर्स लेकर आती हैं, जिनमें गूगल, JP Morgan और जोमैटो जैसी कंपनीज का नाम शामिल है। सो स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं IBS Hyderabad की कैंपस फैसिलिटीज के बारे में। सो IBS Hyderabad का कैंपस 91 एकर्स में फैला हुआ है, जो कि एक फुली रेसिडेंशियल एरिया है। यहाँ पर स्टूडेंट्स को काफ़ी सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं, जैसे कि hostel facilities, library, conference rooms, class rooms and many more. इसके अलावा अगर हॉस्टल फैसिलिटीज की बात करें तो वो काफ़ी अच्छी मानी जाती है और इसके साथ साथ वहाँ की हाइजीन का भी काफ़ी ध्यान रखा जाता है। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स के लिए मेडिकल इमरजेंसी की सारी फैसिलिटीज अवेलेबल हैं। So students, now the question arises, why to choose IBS Hyderabad. तो मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताने वाली हूं कि आपको IBS Hyderabad क्यों चूज करना चाहिए। तो सबसे पहली बात यह है कि IBS Hyderabad की कैंपस फैसिलिटीज काफी अच्छी है। यहाँ पर आपको सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं। इसके बाद अगर हम यहाँ के ROI की बात करें तो मान लें कि अगर आपने MBA programme के लिए 17 लाख फीस दी है तो यहाँ का हाईएस्ट पैकेज भी 36 लाख से भी ज़्यादा रहता है और वहीं पर एवरेज पैकेज 9.7 LPA तक जाता है। इन पॉइंट्स के अलावा IBS Hyderabad में clubs and extra curricular activities भी काफ़ी अच्छी होती हैं, जो कि एक स्टूडेंट के पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में काफ़ी हेल्प करती है। एंड स्टूडेंट, सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट तो ये है कि यहाँ पर CAT की परसेंटाइल सिर्फ 60 परसेंटाइल रहती है, जो कि काफी इजी होता है हर एक बच्चे के लिए स्कोर करना। IBS Hyderabad का नाम हर बैंक में ए लिस्ट में आता है, जिससे कि आप एजुकेशन लोन इजीली ले सकते हैं और IBS Hyderabad में अपना एडमिशन पॉसिबल कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड की जाती है, जिसका अमाउंट 10 करोड़ तक रहता है। सो स्टूडेंट्स, अगर आप एक अच्छे प्राइवेट बी स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं जहां से आप अपना MBA pursue कर सके, जहां की प्लेसमेंट डिसेंट हो और जहां की लर्निंग एनवायरनमेंट भी काफी अच्छी हो, तो IBS Hyderabad आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। सो स्टूडेंट्स, अगर आपको आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी हो, तो इसको शेयर एंड लाइक करना ना भूलें और Collegesearch के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।